Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ crispy bhindi की recipe. फ्रेंड्स, इसको मैं बहुत ही सिंपल और इजी तरीके से बताऊंगी फ्रेंड्स, जो बनने के बाद ना बहुत ही टेस्टी लगती है। तो लास्ट तक इस वीडियो में बनी रहिए। भिंडी को धोने के बाद ना मैंने इस तरह से इसको कट करके तैयार कर लिया था फ्रेंड्स। धोने के बाद ना इसका सारा पानी को अच्छे से सुखा लेना है या साफ कपड़े से ना अच्छे से पोंछ लेना है। इस बिल्कुल ड्राई रहना चाहिए, तभी हमारी जो भिंडी की सब्जी बनाएंगे ना बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होगी फ्रेंड्स। ये थोड़ा सा चिपचिपे रहते हैं ना, तो इस तरह से भिंडी को साफ कपड़े से अच्छे से पोंछ लेना है। धोने के बाद इस तरह से मैंने इसको कट कर लिया था। एक मैं करके दिखाती तो किनारे की साइड्स को इस तरह से कट करने के बाद ना बीच से इस तरह से सावधानी से कट कर लेना है और इसको बीच से और ही इस तरह से चार भागों में कट करके तैयार कर लेना है। तो चार भागों में होने के बाद ना बीच से और कट कर देने से क्या है, ये ना बहुत ही अच्छे से ये इस तरह से भिंडी हमारी कट के तैयार हो जाती है। इस तरह से करने से क्या भिंडी ना बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार होती है फ्रेंड्स, आप देख भी सकते हैं। तो सभी भिंडी को इसी तरह से आप कट करके तैयार कर लेना, बहुत ही आसानी से कट जाता है। तो मैंने टाइम लगता है करके पहले से इस तरह से भिंडी को कट करके रखे थे। आप देख सकते हैं बिल्कुल ड्राई हमारा भिंडी, बिल्कुल भी इसमें पानी नहीं है। तो इसी तरह से भिंडी आपको भी तैयार करके रख लेना है। तो इस तरह से तैयार करने के बाद ना इसमें हम कुछ सूखे मसाले डालेंगे फ्रेंड्स। तो आधी छोटी चम्मच मैंने इसमें हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच इसमें लाल मिर्च का पाउडर, आधी छोटी चम्मच इसमें धनिया पाउडर डाल देना है। और चटपटा टेस्ट के लिए इसमें मैंने आमचूर पाउडर डाले फ्रेंड्स, आप चाहो तो इसमें चाट मसाले भी डाल सकते हैं। आधी छोटी चम्मच नमक या नमक अपने टेस्ट के अनुसार डाल के ना दो छोटे चम्मच इसमें बेसन डाले। मैंने बेसन थोड़ा थोड़ा करके डाले फ्रेंड्स, पहले अच्छे से मिक्स कर लीजिए। बेसन थोड़ा सा कम लगे ना तो मैंने एक चम्मच और इस तरह से डाले हैं। टोटल मैंने इसमें दो छोटे चम्मच इस तरह से डाल के तैयार कर लिए हैं। इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं डालना फ्रेंड्स। तो इस तरह से हल्के हाथों से इस तरह से रैप करने से ना बहुत ही आसानी से ना अच्छे से भिंडी में कोट हो जाता है। इस तरह से करने से ना भिंडी बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार होती है। तो दो से तीन मिनट तक इसी तरह से अच्छे से मिलाने के बाद ना इसको एक मिनट के लिए इसी तरह से छोड़ने से क्या है, नमक के कारण ना जो बेसन डाले ना भिंडी में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएगा। आप देख भी सकते हैं। तेल गरम करने के लिए पहले से रख दिया। तेल गरम होने के बाद ना जो भिंडी हम लोग तैयार करके रखे थे ना उसको इस तरह से थोड़ा सा अच्छे से डाल देना है। जितने तेल में आएगा ना उतने ही इस तरह से डाल दीजिए और हल्के हाथों से इसको एक बार मिला लीजिए। ज़्यादा इसको चलाना नहीं है, नहीं तो जो भिंडी में जो बेसन डाले हैं ना वो थोड़ा सा निकल जाएगा। तो इस तरह से इसको नीचे से हल्का सा क्रिस्प होने के बाद ही हम लोग इसको पलटाएंगे। तो इस तरह से नीचे से हल्का सा कलर चेंज होने के बाद ना हमें हल्के हाथों से इसको इस तरह से पलटा दिया है। अलटते पलटते हमको दो से तीन मिनट तक अच्छे से फ्राई हो कर लेना है फ्रेंड्स। बहुत ही क्रिस्पी हमारी भिंडी इसी तरह से बन के तैयार होती है। और गैस का फ्लेम हाई टू मीडियम ही रहना चाहिए फ्रेंड्स, ताकि ना हमारी भिंडी बहुत ही झटपट फ्राई हो जाए और ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी हो। तो इस तरह से तीन से चार मिनट के बाद ना हमारी भिंडी बहुत ही अच्छे से कलर आ गया। तो इस तरह से करने के बाद ना इसको निकाल लीजिए और बहुत ही अच्छा हमारा क्रिस्पी भिंडी बन के तैयार है। तो सभी को निकालने के बाद ना बच्चे वाले भिंडी को भी ना इसी तरह से मैंने डाल दिया है। तो इस तरह से डालने के बाद ना जैसे पहले वाले को पकाए थे ना उसी तरह से सभी को पका के तैयार कर लेना है। बिल्कुल भी इसको थोड़ा सा टच नहीं करना है। तेल में डालने के बाद थोड़ा सा एक से दो मिनट होने के बाद ही ना इसको इस तरह से अलटते पलटते इस क्रिस्प होने तक हमको पका के तैयार कर लेना है। इस तरह से हम बहुत ही क्रिस्पी भिंडी बहुत ही आसान तरीके से बना के तैयार कर सकते हैं फ्रेंड्स। छोटों से लेके बड़ों को खूब पसंद आएगी। तो इस तरह से आप क्रिस्पी भिंडी ज़रूर से बना के देखना फ्रेंड्स। तरह से भिंडी में अच्छे से कलर आने के बाद ना मैंने इसको निकाल लिया है। इसी तरह से क्रिस्प होने के बाद सभी भिंडी को इसी तरह से फ्राई करके हमको निकाल लेना। प्लेट में निकाली और तैयार है हमारा बहुत ही क्रिस्पी besan wali bhindi फ्रेंड्स, जो बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार हुई है। जो दाल चावल रोटी किसी के साथ भी इसको खा सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हुई है। तो इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर से कीजिएगा। इसी तरह नए नए रेसिपी मैं रोज़ अपलोड करती तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके डेली रेसिपी देख सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी होगी तो फैमिली फ्रेंड्स को शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching. Har Har Mahadev.